Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अभी हम लोग देखने वाले हैं एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम 2023 के Paper 1 की क्लासेस कर रहे हैं, जो कि सभी के लिए कंपलसरी है। Paper 1 का ये क्लासेस नंबर 22 है। इससे पहले 21 क्लासेस को हम लोगों ने कर लिया है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को के प्ले लिस्ट में जाकर आप इन सारे क्लासेस को देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको टाइप करना है MP assistant professor paper 1 तो निकल जाएगा। उसके बाद आप 21 क्लासेस जो हो चुके हैं, सारे क्लासेस आपको मिल जाएंगे। तो चलिए आज हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। आ, देखते हैं MP GK। MP GK में आज हम लोग देखेंगे गोंड जनजाति, madhya pradesh की जनजातियों के सेक्शन को भी हम लोगों ने उठाया है। यहाँ से एक से दो प्रश्न हमेशा हर एग्जाम में आया है, तो उम्मीद करते हैं आपका इस एग्जाम में भी आएगा ही, क्योंकि जनजातियों से प्रश्न रहते ही हैं हर एक एग्जाम में। अगर रीजनल पेपर डाला गया है MP GK, तो वहाँ जनजातियों से प्रश्न 1 2 3 तक प्रश्न रहते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं MP GK। तो सबसे पहले हम लोग आज गोंड जनजाति के बारे में संक्षिप्त रूप से जानेंगे, और जैसा आपको मैंने थंबनेल में ही दिखा दिया हाईलाइट, इन सब सारे टर्म को जानेंगे। दूध लोटवा विवाह क्या है, घोटुल क्या है, लमझना विवाह से क्या समझते हैं, इसके अलावा दूल्हा देव से क्या मतलब है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास। साथ ही कहना चाहूँगा साथियों, यहाँ पर Exam Fighter No 1 पे आपको कंप्लीट Paper 1 की तैयारी कराई जाएगी। एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर के Paper 1 की कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी, वो पूरी तरह निःशुल्क, मुफ्त, बिल्कुल फ्री में। इसके लिए आपको कोई फीस, कोई पेमेंट नहीं लिया जाता है। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे मोटिवेशन को बनाए रखने के लिए, ताकि और भी अच्छे अच्छे वीडियो कंटेंट लेकर आप सभी के बीच आएँ, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ऑल बटन को जरूर क्लिक करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। गोंड जनजाति। तो सबसे पहले जान लें कि जनसंख्या के दृष्टि से गोंड जनजाति भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। आपसे अगर ये पूछा जाए भारत की सबसे ज़्यादा आबादी, भारत में सबसे ज़्यादा आबादी किस जनजाति की है, तो वो जनजाति है गोंड। जनसंख्या के दृष्टि से भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। अगर madhya pradesh के दृष्टिकोण से देखें तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से madhya pradesh की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। आपको ये जवाब देना है कि madhya pradesh की सबसे जनसंख्या के दृष्टिकोण से madhya pradesh की सबसे बड़ी जनजाति, सबसे बड़ी जनजाति कौन सी, यानी madhya pradesh में कौन सी जनजातियों की संख्या सर्वाधिक है, ये आपको जवाब देना है। मैं आपसे अपेक्षा करूंगा आप जरूर जवाब देंगे, गूगल को नहीं देखेंगे, आप बुक से ढूंढ कर मुझे जवाब देंगे कि madhya pradesh की जनसंख्या के दृष्टिकोण से जिस प्रकार मैंने बताया कि दूसरी बड़ी जनजाति है गोंड madhya pradesh में, तो पहले स्थान पर कौन सी जनजाति है, ये आपका जवाब देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यह जनजाति द्रविड़ मूल की है। द्रविड़ मूल की है यानी किस प्रजाति के? प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड। द्रविड़ मूल की जो होती है वो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड होती है। तो आपसे प्रश्न यहाँ पूछा जाएगा किस मूल की है, तो द्रविड़ मूल की। जो गोंड जनजाति है वो द्रविड़ मूल यानी प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति की है। यहाँ की जो सामाजिक व्यवस्था समाज पितृसत्तात्मक होता है। बहुत सारे जनजातियों में मातृसत्तात्मक होता है, इस इसलिए मैंने इसको डाल दिया कि आपको कंफ्यूज नहीं होना, पूछ सकता है। तो यहाँ पर समाज पितृसत्तात्मक होता है, जैसे हमारे आज के समाज के संदर्भ में मान सकते हैं। यहाँ पर समगोत्रीय विवाह नहीं होता है। कुछ जनजातियों में अभी देखेंगे हम लोग कि वहाँ समगोत्रीय विवाह होता है, लेकिन गोंड में समगोत्रीय विवाह नहीं होती है, समान गोत्र में विवाह नहीं होता है। अगला है मंडवातरी विवाह। मंडवातरी विवाह प्रचलित है। विवाह के बहुत सारे प्रजाति प्रकार यहाँ प्रचलित है, लेकिन एक है मंडवातरी विवाह। मंडवातरी विवाह से तात्पर्य है कि जब मंडप में बिठाकर विवाह संपन्न कराया जाता है पूरे विधि विधान के साथ, तो इसे मंडवातरी विवाह कहते हैं और इसे आदर्श विवाह माना जाता है जनजाति गोंड जनजाति में। आदर्श विवाह मतलब अच्छा विवाह की श्रेणी में इसका आता है श्रेष्ठ विवाह मंडवातरी विवाह। गोंड जनजातियों में किया जाने वाला एक विवाह प्रक्रिया है, जो कि इसका तात्पर्य अगर विवाह वर वधु को मंडप में बिठा कर कराया जाए तो इसे मंडवातरी मंडवातरी विवाह कहा जाते हैं। अगला है लमझना विवाह। लमझना विवाह क्या है? लमझना विवाह इसे कहते हैं प्रेम विवाह या पलायन विवाह। जब लड़की और लड़कियां भाग कर शादी कर लेते हैं, प्रेम विवाह कर लेते हैं, माने पलायन करके घर से दूर जाकर विवाह कर लेते हैं, इसे लमझना या पलायन विवाह या प्रेम विवाह भी कह सकते हैं। तो ये टर्म याद रखना है। लमझना विवाह का मतलब है घर से भागकर पलायन करके विवाह करना लमझना विवाह कहलाता है। इसी प्रकार दूध लोटवा विवाह, दूध लोटवा विवाह madhyapradesh की जो गोंड जनजाति है वहाँ पर एक प्रचलन देखा जाता है कि वो लोग मामा या बुआ की लड़की से विवाह करते हैं। अधिकतर देखा जाता है ये लोग को मामा या बुआ की लड़की से विवाह करते हैं। इस प्रकार के जब विवाह संपन्न होते हैं तो इसे दूध लोटवा विवाह कहते हैं, क्योंकि दूध लोटवा हो गया अपना रिश्तेदार से ही विवाह हो गया, रिश्तेदार के बीच में ही विवाह हो गया, इसीलिए इसको दूध लोटवा विवाह कहा गया है। मामा या बुआ की लड़की से किया गया विवाह को दूध लोटवा विवाह कहा जाता है। समझ गए, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। घोटुल। घोटुल एक संस्थान होता है जहाँ पर अविवाहित अविवाहित युवक युवतियों को सुखी वैवाहिक दाम्पत्य जीवन की का प्रशिक्षण दिया जाता है। घोटुल क्या होता है? एक प्रशिक्षण स्थल है जहाँ पर युवक और युवतियों, कैसे युवक और युवतियाँ जो अविवाहित है, जिनका विवाह नहीं हुआ है, उन्हें प्रशिक्षण दिया जाता है, साथ में रखा जाता है ताकि विवाह के बाद उनका जीवन सुगम आसान तरीके से चले। यह एक जनजातियों का अलग ही कल्चर है। आप जब आगे पढ़ेंगे तो इसी प्रकार और भी जनजातियां हैं जहाँ पे अलग-अलग नाम से, जैसे यहाँ घोटुल है, है ना, घोटुल है, कहीं घुमकुरिया मिलेगा। इसी प्रकार अलग अलग संस्थान है जहाँ पे अविवाहित युवक युवतियाँ जिसे शादी करना एक साथ उन्हें रहने का अलाव रहता है, बहुत सारे जोड़े रहते हैं वहाँ पे और उन्हें एक प्रकार से अपने कैसे लिव इन रिलेशनशिप आज के डेट में समझ लें, उसी तरह का ये होता है घोटुल। लेकिन ये अपने घरों में नहीं, उन संस्थानों में नहीं रखा जाता है। वहाँ पर बाकायदा इनके प्रशिक्षक होते हैं जो इन्हें कभी इन, इन आपस में अगर मनमुटाव हो तो उनको वो सही गाइड करते हैं कैसे आपको यहाँ पर डील करना चाहिए ताकि आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहे। तो घोटुल जो है एक संस्थान है किनका, गोंड जनजाति का, अविवाहित युवक युवतियों को प्रशिक्षण देने के लिए ताकि वो सुखी और अच्छा दाम्पत्य जीवन व्यतीत कर सकें। ये गोंड जनजाति को देखा जाए तो यहाँ पे दो प्रकार की गोंड जनजातियाँ होती हैं, जो धनाढ्य होते हैं, अच्छे होते हैं, इसका राजगोंड कहा जाता है, राजगोंड। इसमें मुख्य रूप से जमींदार और भूमिपति वर्ग शामिल होते हैं। जिस जनजातियों के पास जमीन बहुत ज़्यादा है और बहुत जमीन के मालिक है, भूमिपति है, तो वो राजगोंड कहलाते हैं। और धूरगोंड निम्न वर्ग, जिस जनजाति के पास कह सकते स्थिति खराब होती है उसे धूरगोंड, यानी धूरगोंड क्या होगा, निम्न वर्ग के, और राजगोंड हो गया उच्च वर्ग के गोंड जनजातियाँ। अगला है इस जनजाति यानी गोंड जनजाति का मुख्य जो पैसा है, मुख्य जो व्यवसाय है वो कृषि है और दूसरा मजदूरी है। ये कृषि करते हैं और मजदूरी करते हैं, गोंड जनजाति का मुख्य पैसा है। इनका जो मुख्य भोजन की बात करें, इसके मुख्य भोजन को ये लोग, इन लोगों ने नाम दिया पेज। पेज, पेज से तात्पर्य है मोटे अनाज और नमक का घोल। मोटे अनाज और नमक का घोल को ही पेज कहा गया है इनके शब्दों में। पेज इनका मुख्य भोजन है, यानी पेज से मतलब क्या हो गया, मोटे अनाज और नमक का घोल। अगला है गोंड जनजाति का जो आस्था है वो मुख्य रूप से आत्मवाद को मानती है, यानी आत्मा को मानती है, जिसका हम लोगों हमारे हिंदू धर्म में ये प्रचलन है आत्मा परमात्मा का सिद्धांत। तो गोंड जनजाति भी आत्मवाद को मानती है कि मनुष्य के अंदर एक आत्मा होती है, इसको ये भी मानती है, आत्मवाद को मानती है। दूल्हा देव गोंडों के प्रमुख देवता है। जिस प्रकार हिंदू धर्म के प्रमुख देवता हम लोग कहते हैं भोलेनाथ हैं, है ना, या श्री विष्णु हैं, तो उसी प्रकार गोंडों के भी अपने प्रमुख देवता, सबसे जो कहते हैं मुख्य देवता, तो गोंडों के मुख्य देवता को क्या कहते हैं, दूल्हा देव। आपसे पूछा जाएगा दूल्हा देव किस जनजाति का प्रमुख देवता है, तो गोंड दूल्हा देव। जिसमें देव रहेगा टाइटल वो अधिकतर देवता किसका होता है, गोंड का। देखिए नागदेव, बड़ा देव की भी पूजा गोंड जनजाति करते हैं, यानी नागदेव, बड़ा देव, ये सब भी गोंडों के प्रमुख देवता है। लेकिन सबसे बड़े हो गए दूल्हा देव, ये हो गया प्रमुख। अन्य में नागदेव, बड़ा देव आदि की भी ये लोग पूजा करते हैं। हाँ, अगर बात करें इनके सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष की, तो ये महुआ, महुआ वृक्ष को पवित्र मानते हैं, इसकी पूजा करते हैं। ये इनके लिए सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष होता है। जिस प्रकार हम लोग पीपल, नीम, वट का पूजा हिंदुओं में किया जाता है, तो उसी प्रकार इनका जो प्रमुख वृक्ष है जो पवित्र वृक्ष है वो महुआ है। तो महुआ किस जनजाति का पवित्र वृक्ष है? गोंड जनजाति का। साथियों आज गोंड जनजाति को हम लोग पढ़ चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं, इनसे रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। और इनसे अगर गोंड जनजाति से प्रश्न आएगी तो इसी में आएगी, इससे एक्स्ट्रा प्रश्न आपसे नहीं आएगा। तो साथियों पुनः रिक्वेस्ट है, चैनल पे यहाँ पे तैयारी आपको करनी है और बिल्कुल फ्री करनी है और बिल्कुल अच्छी तैयारी करनी है। इसके साथ ही आपको अगर 50 में से 45 प्रश्न सही करना है तो आप चैनल के साथ बने रहें। और बने रहने के लिए क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ऑल बटन को जरूर क्लिक करना है ताकि आने वाली हर एक क्लासेस के वीडियो आपको मिल सके। 50 में से आपका 45 नंबर आएगा बड़े ही आसानी से, ऐसे ही आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। Thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1। आपका दिन शुभ हो।